सुबह की मीठी धूप खिली हुई थी। गुंजन और रोहित अपने नाना जी के साथ पिकनिक मनाने जा रहे थे। नाना जी ने पिछले हफ्ते ही उन्हें पिकनिक का वादा किया था, तो आज दोनों बच्चे बहुत उत्साहित थे। कार में बैठते ही गुंजन ने पूछा, नाना जी, हम कहाँ जा रहे हैं? नाना जी ने मुस्कुराते हुए कहा, आज हम झील के पास चलेंगे। वहां पेड़ों के नीचे स्वादिष्ट खाना खाएंगे और तुम दोनों खूब खेलोगे। थोड़ी देर की गाड़ी की सवारी के बाद वे खूबसूरत झील के किनारे पहुंच गए। नाना जी ने एक पेड़ के नीचे बड़ी सी चादर बिछाई। गुंजन और रोहित ने तुरंत ही पेड़ों पर चढ़ना शुरू कर दिया। नाना जी ने उनकी लाए हुए डिब्बे से स्वादिष्ट समोसे, पकौड़े और फल निकाले। सबने मिलकर झील के किनारे बैठकर मजे से खाना खाया। खाना खाने के बाद गुंजन और रोहित ने झील के किनारे पत्थर फेंके, रेत में मूर्तियां बनाईं और तितलियों को पकड़ने की कोशिश की। नाना जी भी उनके साथ हंसते हुए खेलते रहे। शाम ढलने पर वे थके हुए लेकिन खुश होकर वापस घर लौट आए। रास्ते में गुंजन ने पूछा, नाना जी, अगली बार हम कहाँ पिकनिक मनाएंगे? नाना जी ने उनकी ओर प्यार से देखा और कहा, तुम्हें जो जगह पसंद आए, हम वहीं जाएंगे। गुंजन और रोहित को पता था कि नाना जी के साथ हर पिकनिक खास होती है, क्योंकि उनके साथ बिताया हर पल खुशियों से भरपूर होता है।